Good morning everyone, welcome to GRS Technical. तो कैसे हैं आप सब? आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपना सेल्फ Introduction किस तरीके से लिख सकते हैं, जॉब के लिए सेल्फ Introduction किस तरीके से लिखना चाहिए। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखिएगा। वीडियो हेल्पफुल होती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लिखेंगे गुड मॉर्निंग और गुड आफ्टरनून सर और मैडम। ठीक है, हम सबसे पहले गुड मॉर्निंग और गुड आफ्टरनून ग्रीट करेंगे। ठीक है, उसके बाद हम लिखेंगे thank you for giving me this opportunity to introduce myself. ठीक है, इसके बाद my name is, उसके बाद आपको यहाँ पर अपना पूरा नाम लिखना होगा। ठीक है, आप अपना फुल नेम बताएंगे, जैसे कि अगर आपका नाम राजेश कुमार है तो आप अपना पूरा नाम राजेश कुमार बताएंगे। अगर आपका नाम पूनम शर्मा है तो आप अपना नाम पूरा बताएंगी पूनम शर्मा। ठीक है, उसके बाद आप लिखेंगे I am from the place you belongs to, यानी कि आप जहाँ से बिलोंग करते हैं, आपका जहाँ पे पढ़ाई लिखाई हुआ है उस शहर का आपको यहाँ पे नाम लिखना है, आप कहाँ से हैं। उसके बाद लिखना है आपको I did my graduation in, आपने जिस भी सब्जेक्ट में ग्रेजुएशन किया है उसके बारे में आपको बताना है। ठीक है, और कौन से यूनिवर्सिटी से किया है वो आपको यूनिवर्सिटी का नाम लिखना होगा और बताना होगा। ठीक है, यूनिवर्सिटी के नाम को आपने बता दिया। अब आप लिखेंगे करंटली I am pursuing, आप अभी जो करंटली कर रहे हैं वो आप बताएंगे। तो अगर आप एमए कर रहे हैं तो आप लिखेंगे currently I am pursuing MA from, जिस भी यूनिवर्सिटी से आप एमए कर रहे हैं उस यूनिवर्सिटी का आप नाम लिखेंगे। फिर हम यहाँ पे लिखेंगे I did my schooling from, आपने जिस भी जगह से स्कूलिंग की है तो आप लिखेंगे उस जगह का नाम। I belong to a, आप अगर न्यूक्लियर फैमिली से बिलोंग करते हैं तो आप लिखेंगे कि I belong to a nuclear family. अगर आप जॉइंट फैमिली से बिलोंग करते हैं तो आप लिखेंगे I belong to a joint family. देखिए, न्यूक्लियर फैमिली होता है जिसमें कि आप अपने पेरेंट्स और भाई बहन के साथ सिर्फ रहते हैं, और जॉइंट फैमिली होता है जिसमें कि आप अपने दादा दादी चाचा चाची सभी के साथ रहते हो, मम्मी पापा सब लोग सब साथ में रहते हो, उसे हम जॉइंट फैमिली बोलते हैं। तो अगर आप जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो आप लिखेंगे I belong to a joint family. अगर आप न्यूक्लियर फैमिली से बिलोंग करते हैं तो आप लिखेंगे I belong to a nuclear family. ठीक है, we are, जितने भी मेंबर्स हैं आप लोग आप अपना लिख सकते हैं। We are eleven members in my family. ठीक है, कौन कौन है? तो father, mother, elder sister, brother, grandfather, grandmother, uncle, aunt and my cousin brother. ठीक है, आपके अलावा कितने लोग रहते हैं उन उन लोगों का आपको यहाँ पे नाम लिखना होगा। उसके बाद आप लिखेंगे my strength are, आपका क्या क्या स्ट्रेंथ है आपको वो बताना है। तो आप बताएंगे I am honest, मैं ऑनेस्ट हूँ। I am punctual, यानी कि मैं बिल्कुल समय का एकदम स्पष्ट रूप से उस समय पे पहुँच जाता हूँ, समय को ध्यान में रख करके काम करता हूँ। सेल्फ मोटिवेटेड हूँ, क्विक लर्नर हूँ, मैंने कि मैं बहुत जल्दी किसी चीज़ को सीख जाता हूँ या सीख जाती हूँ।
हार्ड वर्किंग हूँ, यानी कि मेहनती हूँ। उसके बाद आपको बताना है आपका short time goal. Short time goal क्या होता है कि आप कम समय में क्या अचीव करना चाहते हैं। तो आप लिखेंगे my short time goal is to get a job in reputed company in which I can grow my working skills and get more and more knowledge which helps me in the future. यानी कि आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान हो और आप एक अच्छा नौकरी चाहते हैं, एक अच्छे कंपनी में स्किल्स ग्रो करे और आपको नॉलेज हो और आपके फ्यूचर के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहे, है ना। फिर आपको यहाँ पे बताना है कि आपका लॉन्ग रन के लिए क्या आपको चाहते हैं, आपका लॉन्ग टाइम गोल्स क्या है। तो आप लिखेंगे my long time goal is to become a more responsible personality and achieve a good position in the organisation. ठीक है, आप एक अच्छा पोजीशन चाहते हो, एक अच्छा मैम चाहते हो कि पर्सनैलिटी बने आपका, वो आप लिख सकते हैं या बता सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे एक पैरा को चेंज करना होगा, you have to change a para over here. Then आप यहाँ पे लिखेंगे that's all about me and thanks again for this great opportunity. आपको फिर से वापस thank करना होगा अपने इंट्रोडक्शन, अगर आप लिख रहे हो तो भी, और अगर आप इंट्रोडक्शन अपना वाइवा में बोल रहे हो या वर्बली बोल रहे हो तो भी, ठीक है। उसके बाद आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि first impression is the last impression, यानी कि आपको पहली बार लोग देख करके जज कर सकता है, जज करते हैं मोस्टली लोग कि आपका इम्प्रेशन किस तरीके का है। सो मेक श्योर कि आप वेल ड्रेस्ड हो, कॉन्फिडेंस हो, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है, कॉन्फिडेंस होना चाहिए, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं, एंड आपके अंदर सारा वो नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्यों इंट्रोडक्शन ज़रूरी होता है, सेल्फ इंट्रोडक्शन का क्या महत्व है, मैं आपको बता देती हूँ। ये बताता है कि आप कौन हैं, who you are, what you do, ठीक है, यानी कि आप क्या काम करते हैं, आप कामकाजी हैं तो उसके बारे में बताया जाता है, अगर आपने क्या एजुकेशन प्राप्त किया है वो सारा चीज़ बताया जाता है। What others needs to know about you, यानी कि आपके परिवार में कितने जन हैं, आपके बारे में जो टोटल इन्फॉर्मेशन जो होता है ना सेल्फ इंट्रोडक्शन में के लिए इंपॉर्टेंट हो। तो दैट्स it for today. अगर आपको आज की वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो प्लीज़ आप सभी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल।